हेलो नमस्कार, स्वागत है आपका आपके YouTube channel future with Ashutosh में। कैसे हो आप सभी? उम्मीद कर रहा हूँ आप अच्छे होंगे और जहाँ भी होंगे सकुशल होंगे। आज की जो टॉपिक है वो है chapter-3, NCERT 6 की NCERT जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसका chapter-3 है, जिसमें मैं पृथ्वी की गतियों को पढ़ाऊँगा। आपको बताऊंगा कि पृथ्वी में गतियां कितनी प्रकार की पाई जाती हैं और इसको किस प्रकार समझा जाए और कहें तो याद किस प्रकार किया जाए। ये समान रूप से सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। आप चाहे ias की तैयारी कर रहे हो तो सही, आप pcs की तैयारी कर रहे हो तो सही, आप चाहे ssc bank किसी की भी तैयारी कर रहे हो, ssc bank किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, तो ये आपके लिए geography पार्ट में आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है। तो आज चलिए, चैप्टर का नाम है पृथ्वी की गतियाँ, इनको समझते हैं। पहले मैं, जैसे कि मेरी आदत है, आपको बता दूं, जैसे मैंने अभी तक आपको बताया था पृथ्वी है, पृथ्वी में पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा लगाती है, जिसको परिक्रमण परिभ्रमण चक, गति कहा जाता है, ठीक है। वो अपने अक्ष पे घूमती है, जिसको घूर्णन गति कहा जाता है। दो गतियां हैं, ये सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है। अभी तक मैंने आपको बताया था कि देशांतर रेखाएं क्या होती हैं। ऊर्ध्वाधर रेखाओं, ऊर्ध्वाधर काल्पनिक रेखाओं को देशांतर रेखाएं कहते हैं, अगर मोटा मोटा कहूँ। और अगर क्षैतिज रेखाओं की बात करूँ, क्षैतिज रेखाओं में बनाई, क्षैतिज रूप से बनाई गई पृथ्वी पर काल्पनिक रेखाएं कौन सी कहलाएंगी? ये अक्षांश रेखाएं कहलाई जाएंगी। तीन अक्षांश रेखाएं इंपॉर्टेंट है। तीन, पहला साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, जिसको हम कर्क रेखा कहते हैं, जो मैंने अभी पिछले क्लास में आपको बताई। साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री साउथ, जिसे हम क्या कहते हैं, मकर रेखा कहते हैं, पिछले क्लास में मैंने बताई। और जीरो डिग्री अक्षांश को भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा कहते हैं। भूमध्य रेखा सबसे बड़ी अक्षांश रेखा है जो पृथ्वी को बराबर, दो बराबर भागों में बांटती है और सबसे बड़ा सर्किल का निर्माण करती है। चलिए आज मैं NCERT को एक एक करके मैं डिफाइन करता हूँ। घूर्णन, जैसे पृथ्वी पे दो प्रकार की गतियां पाई जाती हैं। अभी ये दो प्रकार की ही नहीं, अगर आपको geography ऑप्शनल में पढ़ाऊंगा तो अन्य प्रकार की बताएंगे। फिलहाल आपको यहाँ पे समझना है कि पृथ्वी में मुख्यतः दो प्रकार की गतियां पाई जाती हैं, एक घूर्णन गति और एक परिभ्रमण गति। ठीक है, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमना घूर्णन गति कहलाती है। अक्ष पर घूमना, जैसे मैं कहूँ एक गोला है, जैसे फुटबॉल को बीचों बीच छेद करके एक बॉल मैंने नहीं बनाई थी, उसको कहते हैं अक्ष। और अक्ष के खिल अक्ष पे घूमना, इस प्रकार की गति को घूर्णन गति कहेंगे। और सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना, इसको परिभ्रमण गति कहेंगे, परिक्रमण गति कहेंगे। पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है, जैसे मैंने बताया था, काल्पनिक रेखा है जो इसकी कच्ची सतह से साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाता है। ठीक है, साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाता है। देखिए अगर मैं पृथ्वी को बनाऊं तो पृथ्वी, जैसे आपको पता है कि ये अपने ध्रुवों पर चपटी हुई तथा भूमध्य रेखा पर उभरी हुई है। अगर मैं अक्ष बनाऊं तो इसकी अक्ष कुछ इस प्रकार है। जो एक्चुअल अक्ष से जो होना चाहिए था, जिसको मैं दूसरे हरे कलर से बना रहा हूँ, इसको ध्यान दीजिए, जो मैं हरे कलर से बना रहा हूँ, इनके बीच में, इनके बीच में साढ़े तेईस डिग्री का कोण बनता है। यानी अगर ये देखूं, ये वाला कोण साढ़े छाछठ डिग्री का बनाता है। आगे इसमें इमेज भी बनाए होंगे। वह समतल जो कच्छ के द्वारा बनाया जाता है उसे कच्छी समतल कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? कच्छी समतल कहते हैं। ठीक है, पृथ्वी सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है। पृथ्वी का आकार गोले के समान है। क्या लिखा है? गोले के समान है, ना कि गोला है। ये ध्यान रखिएगा, गोला नहीं है। पृथ्वी का आकार क्या है? भू आभ है। बार बार चर्चा हो गई, भू आभ आकार की होती है, इसलिए एक समय में सिर्फ इसके आधे भाग पर ही सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है। सूर्य की ओर आने वाले भाग को दिन, जबकि दूसरे भाग जो सूर्य से दूर होता है वहां पर रात होती है। देखिए, जैसे इसको समझाने का प्रयास करिए, जैसे ये रही पृथ्वी हमारी, ये है सूर्य, ये रहे सूर्य, ठीक है। जब सूर्य के सामने पड़ेगी तो पृथ्वी का आधा हिस्सा, यानी इस डॉटेड जो बिंदु बना रहा हूं इसके आधे हिस्से पे तो लाइट होगी। देखिए इस तरफ लाइट होगी, इस तरफ अंधेरा होगा, तो इधर दिन माना जाएगा, इधर दिन होगा और इधर रात होगी, ठीक है। और जैसे जैसे पृथ्वी गोल गोल घूमेगी, जैसे गोल गोल घूमेगी, अपनी घूर्णन गति करेगी, वैसे दिन का समय घट, दिन बदलते रहेंगे, रात कटती जाएगी और दिन आता रहेगा, या कहूँ दिन खत्म होगा और रात आती रहेगी, ठीक है। पृथ्वी के सूर्य से प्रकाश आधा मिलेगा, ठीक है। सूर्य की ओर वाले दिन कहेंगे, ठीक है। ग्लोब, ये ये ध्यान दीजिए, ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन और रात को विभाजित करता है उसे क्या कहा जाता है? प्रदीप्त वृत्त कहा जाता है। जो ग्लोब में आपको जो दिन और रात को डिफाइन कर रहा है, दिन और रात को अलग कर रहा है, उसको क्या कहा जाता है? प्रदीप्त बिंदु कहा जाता है, ठीक है। जैसे देखिए, ये जो लाइन बना रहा हूं मैं, ये लाइन जिसके इधर दिन है और इधर रात है, इसको मैं कह रहा हूँ प्रदीप्त वृत्त, क्योंकि ये पूरा एक सर्किल बनाएगा। ये देखिए ऐसे सर्किल बनाएगा एक, इसी को कहा जाएगा। यह वृत्त अक्ष के साथ नहीं मिलता, जैसा कि आप चित्र में देख लिए। पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करने में 24 घंटे का समय लेती है, ठीक है। एक्चुअल 24 घंटे का समय नहीं लेती, लेकिन लगभग 24 घंटे का समय लेती है। घूर्णन के समय काल पृथ्वी के दिन कहलाते हैं। इस घूर्णन समय काल को पृथ्वी पे दिन कहा जाता है, पृथ्वी दिन कहा जाता है। पृथ्वी दिन कितने दिन का होता है, कितने समय का होता है? 24 घंटे का होता है, मोटा मोटा लगभग 24 घंटे का होता है। अगर देखा जाए 23 घंटे 56 मिनट का होता है। यह पृथ्वी का दैनिक गति है, ठीक है। अब इसके बारे में यहाँ पे छोटा सा आपको डिफाइन कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे जो आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा था, इस इमेज में आप समझिए जरा।
देखिए पृथ्वी जो है अपने अक्ष से, अपने अक्ष से कितना झुका हुआ है, साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है, जिसके कारण इसकी कच्ची समतल से ये साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाता है। ये जो रेखा है साढ़े तेईस वाली, इसी को कर्क रेखा कहा जाता है, बीच वाले को विषुवत रेखा कहा जाएगा और ये मकर रेखा कहा जाएगा, ठीक है। और इसमें देखिए आपको डिफाइन कर रहे हैं कि प्रदीप्त बिंदु, बिंदु क्या है या प्रदीप्त वृत्त क्या है। यहाँ देखिए जितनी तरफ रात है, रात और दिन को डिफाइन करने वाली जो लाइन, एक्चुअल काल्पनिक लाइन कहूँ वो है, वो कहलाएगा प्रदीप्त वृत्त कहा जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहे हैं यदि पृथ्वी घूर्णन नहीं करे तो क्या होगा। ये सवाल है कि अगर आप किसी से भी पूछेंगे तो एक बार सोचने पे विवश हो जाएगा। कह रहे पृथ्वी जो गोल गोल घूम रही है, जो ये पृथ्वी है अपने अक्ष पे गोल गोल घूम रही है, घूर्णन कर रही, घूर्णन करना बंद कर दे तो क्या होगा? तो यही होगा ना कि पृथ्वी पे छः माह की दिन होगा और छः माह की रात हुआ करेंगी। कैसे होगा भाई? जब पृथ्वी घूमेगी तो छः माह तक एक दिशा जो होगा वो सूर्य की तरफ होगा और दूसरी तरफ छः माह तक अंधेरा रहेगा, और दूसरी तरफ जब अंधेरा उजाला रहेगा तो पहली तरफ अंधेरा रहेगा। समझ रहे हैं ना? तो वही चीज़ लेंगे, सूर्य के तरफ वाले पृथ्वी के भाग में हमेशा दिन रहेगा। जब पहली बार आपने NCERT इसको पढ़ी होगी तो आपको ये कंफ्यूजन लग सकता है कि जिस तरफ सूर्य है उधर हमेशा दिन रहेगा। बिल्कुल सही बात है भाई, जिधर सूर्य रहेगा उधर तो हमेशा दिन रहेगी। ये तो नहीं कहा गया ना कि सूर्य हमेशा एक ही दिशा में रहेगा। पृथ्वी जब घूमेगी तो ये वाला भाग देखिए इधर गया तो ये वाला भाग है, ये वाला भाग इधर जाएगा तो ये वाला भाग इधर आएगा, ये जाएगा तो ये वाला भाग इधर आ जाएगा। समझ रहे हैं ना कि यहाँ पे आज दिन था, कल भी दिन था, अब रात होने लगी, फिर देखिए अब रात रहेगी। आधे साल तक तीन सौ पैंसठ दिनों में करीब छः महीनों तक एक तरफ दिन रहेगा और एक तरफ रात रहेगी, ठीक है। और आगे लिख रहे हैं दूसरे भाग में हमेशा अंधेरा रहेगा और पूरे समय ठंड पड़ेगी, इस अवस्था में जीवन संभव नहीं हो पाएगा। सीधी बात है भाई, छः महीने जहाँ पे दिन होगा और रात होगी वहाँ पे आप आशा कर सकते हो कि वहाँ पे कभी भी आ, कोई भी फसल उग सकती है या कोई वृक्ष या कोई पौधा उग सकता है? नहीं उग सकता। क्योंकि भाई देखिए जीवन संभव तभी है जब जीवन के लिए एक ऊर्जा मिलती रहे, और ऊर्जा पूरी पृथ्वी की ऊर्जा का स्रोत 99.5% ऊर्जा का स्रोत कौन है? हमारी पृथ्वी है, हमारा सूर्य है, और सूर्य की रोशनी नहीं मिलेगी तो संभव नहीं हो पाएगा। अब आगे देखिए, पृथ्वी की दूसरी गति जो सूर्य के चारों ओर कक्ष में होती है उसे परिक्रमण गति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? परिक्रमण गति कहा जाता है, जो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है। यह पृथ्वी के एक एक वर्ष या तीन सौ पैंसठ सही, तीन सौ पैंसठ दिन और एक चौथाई दिनों में, तीन सौ पैंसठ दिन से ज़्यादा मतलब तीन सौ छप्पन दिनों में ये चक्कर लगाती है, ठीक है। हम लोग एक वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन ही मानते हैं तथा सुविधा के लिए छः घंटे इसमें नहीं जोड़ते। और छः घंटे का क्या करेंगे हम, छः घंटे का हम करेंगे कि छः घंटे क्या करते हैं, बाद में चार सालों पे जोड़ते हैं, जिसको लीप ईयर कहा जाता है। देखिए कई वर्ष होते हैं, कहा जाता है चार सालों पे लीप ईयर आता है। लीप ईयर में तीन सौ छाछठ दिन होते हैं। इसका कॉन्सेप्ट क्या है कि पृथ्वी जो घूमती है, पृथ्वी सूर्य का परिक्रमण काल क्या है, तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटे। वो छः घंटे चार सालों में मिलके छः गुणे चार करेंगे तो क्या हो जाएगा, चौबीस घंटे बन जाएगा, यानी पूरा एक दिन बन जाएगा। तो इसलिए तीन सौ छाछठ दिन हो जाते हैं। वो एक दिन कहाँ एडजस्ट किया जाता है, फरवरी माह में एडजस्ट किया जाता है। फरवरी माह में, फरवरी कभी देखिए अट्ठाईस की होती है, कभी उनतीस की होती है। बहुत सारे जोक भी बने हैं कि मेरा तो भैया उनतीस फरवरी को बर्थडे पड़ता है, मैं तो चार साल पे एक साल का होता हूँ, इस हिसाब से चालीस साल का बुढ़ा जो होता है वो कहता है मैं तो दस साल का हूँ, क्या करूँ भाई, मेरा तो बर्थडे ही नहीं मनाया गया, आता ही नहीं। <laughs> ये मजाक की बात है, लेकिन ये चीज़ें समझने में आपको आसानी होगी। देखिए एक चीज़ और आपको यहाँ पे छोटी-छोटी चीज़ें मिल जाएंगी। लिखा है प्राचीन भारतीय खगोल शास्त्री और आर्यभट्ट ने बताया पृथ्वी गोल है और अपने अक्ष पर घूर्णन करती है। इन्होंने बताया था कि घूर्णन कर रही पृथ्वी गोल है और अपने अक्ष पे घूर्णन करती है। में जो दिखा रहा है इसमें देखिए कि पृथ्वी 22 मार्च को क्या होता है, 22 मार्च को वो मकर रेखा पर सूर्य की रेखा लंबवत चमकती है। अब मकर रेखा से अब देखिए मार्च की तरफ जाने पे ये रेखा जो सूर्य मकर रेखा पे चमक रहा था वो अब 21 मार्च की तरफ जाने पे, अब गर्मियों की तरफ जाने पे वो अब कर्क रेखा की ओर जाएगा और 21 जून को कर्क रेखा पर चमकेगा। 21 मार्च को भूमध्य रेखा पर चमकता है, भूमध्य रेखा पर चमकता है और उधर 23 सितंबर को भूमध्य रेखा पर लंबवत होता है, भूमध्य रेखा पर लंबवत होता है। इसी वजह से देखिए 21 जून को भार, भारत या कहूँ उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में गर्मी पड़ती है जबकि दक्षिणी गोलार्ध में ठंडी पड़ती है। इसके विपरीत 22 दिसंबर को उत्तरी गोलार्ध में गर्मी और ठंडी और दक्षिणी गोलार्ध में विकट गर्मी पड़ती है। यही रीजन है, इससे आप समझ सकते हैं, ठीक है। <clears throat> अभी जो मैंने बताया कि चार घंटों को मिला के 24 घंटे के बराबर किया जाता है, वही लिखा गया है जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले समझाई है। अगर आप पढ़ना चाहें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कैसे उत्तरायण दक्षिणायन बना हुआ है। ये चैप्टर आपका खत्म हो गया है, यहाँ पे लिखा गया है जो मैंने बोला। 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य की किरणें, ये बड़ा कर देता हूँ, 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं। इस अवस्था पर कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका होता है, इसलिए पूरी पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होता है, जिसे विषुव कहा जाता है। इसके विपरीत 23 सितंबर को उत्तरी गोलार्ध में शरद होती है।
जबकि दक्षिणी गोलार्ध में बसंत ऋतु होती है। 21 मार्च की स्थिति की स्थिति इसके विपरीत होती है 23 मार्च को, 23 सितंबर को, ठीक है। और उधर देखिए यहाँ पे लिखा गया है 22 दिसंबर का कंडीशन। 22 दिसंबर को क्या हो रहा है, 22 दिसंबर को दक्षिणी ध्रुव की ओर सूर्य की किरणें झुक जाती हैं, जिसके कारण मकर रेखा पर सूर्य की किरणें लंबवत या सीधी पड़ती हैं, जिसके कारण मकर रेखा पर विकट गर्मी पड़ेगी। और उसके विपरीत इधर कर्क रेखा पर क्या होगा, सूर्य की किरणें जो होंगी वो उल्टी पड़ेंगी। इस वजह से सूर्य की किरणें तिरछी पड़ने की वजह से 22 दिसंबर को उत्तर, उत्तरी गोलार्ध में ठंडी पड़ेगी। तो ये उम्मीद कर रहा हूँ आपने समझ लिया होगा। बाकी ये चीज़ें मैं आपको व्हाइट बोर्ड पे समझा दूंगा, जल्दी मिलेंगी। थोड़ी परेशानियाँ थी इसीलिए क्लास रेगुलर नहीं हो पाई, क्योंकि अभी बीच में मुझे घर आना पड़ा और ये सब घर से ही लाइव क्लासेज आपकी चल रही हैं। उम्मीद कर रहा हूँ आप पसंद करेंगे। और ये जो आपको ये दिख रहा है, जो मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ, इसको इन क्वेश्चनों को लिख के आपको अगर लग रहा है कि मैं चेक कर सकता हूँ तो आप मुझे व्हाट्सएप या टेलीग्राम ग्रुप में डाल सकते हो, आपका मैं चेक करके बता दूंगा कि कैसे आंसर लिखना है। बाकी मुझे दीजिए इजाज़त। और इसके अलावा अगर आपको TELEGRAM CHANNEL नहीं पता है तो फ्यूचर विथ Ashutosh नाम से आप TELEGRAM CHANNEL पे जुड़ जाइए, जहां पे आपको फ्री पीडीएफ मिलेगा। और साथ ही इसी नाम से आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो मुझे दीजिए इजाज़त, बहुत बहुत धन्यवाद।